हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज आपके लिए अगेन एक बहुत ही खूबसूरत चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसका नाम है ह्यूमन सेटलमेंट्स। तो ये जो human settlement जो चैप्टर है आपके सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए Geography का, तो आज हम इसका हम लेक्चर नंबर वन बात करेंगे। और लेक्चर नंबर वन क्यों आज हम लोग पढ़ रहे हैं, क्योंकि यार आज हमें सिर्फ बात करना है इंट्रोडक्शन की। इंट्रोडक्शन मतलब क्या होता है? Human settlement की अगर हम बात करें, देखो आप एक चीज समझते होंगे बहुत अच्छी तरीके से कि यार human settlement का एक्चुअल में मीनिंग होता है कि जो इंसान होते हैं यानी ह्यूमन बींग्स होते हैं वो अलग-अलग जगह पे सेटल होते आए हैं और पहले भी होते थे और आज भी हो रहे हैं और आगे आने टाइम पे होने वाले हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आज से आज सिर्फ ज्यादा नहीं, आ, सिर्फ पांच हजार साल पहले की अगर हम बात करें <laughs> ठीक है ना, तो आप बोलोगे सर फाइव थाउजेंड ईयर्स पहले क्यों जा रहे हो? तो पांच, पांच हजार साल पहले की अगर बात करें, उस टाइम के जो लोग होते थे दोस्तों वो होते थे nomadic people. Nomadic people, nomadic tribes के लोग होते थे। इसका मतलब क्या होता है, नोमैडिक ट्राइब्स का एक्चुअल में मीनिंग होता है कि लोग ना एक जगह बसते नहीं थे। लोग जो थे वो एक जगह बसते नहीं थे, यानी कि आप और थोड़ा और पहले चले जाओ तो आपको पता है बहुत सारे मैन थे, यानी होमोसेपियंस जब हम लोग बने, जब पूर्ण रूप से हम इंसान बन गए, उसके पहले कई सारे थे। हम पहले बंदर हुआ करते थे, बंदर के बाद रामापीथीसस, ऑस्ट्रेलोपीथीसस, ऐसे करते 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 Neanderthal man, Cro Magnon man, Homo sapien, फिर होमोसेपियन सेपियन, फिर जाके आपका एक वेल डेवलप ह्यूमन इंसान बन पाया। करेक्ट है। तो उस टाइम के लोग जो होते थे ना, एकदम पुरानी बात कर रहा हूं मैं, इससे भी पुरानी, इस पे, इसके ऊपर भी आऊंगा, लेकिन और एकदम पुरानी बात की करूं तो उस टाइम पे लोग क्या करते थे पता है, जो इंसान होते थे बेसिकली, तो पहली बात तो बंदर जैसे थे, तो उनको कुछ ये नहीं था, मतलब उतना दिमाग नहीं चलता था। तो वो लोग को मतलब अगर भूख लग रही है तो लोग को कुछ खाना है तो वो लोग शिकार करना शुरू कर दिए। वो लोग ने क्या किया, कुछ भी आपको अगर जानवर दिख रहा है तो उसको मार के खाना है, इस प्रकार से वो लोग करते थे। हंटिंग करना उन्होंने शुरू किया अपने पेट भरने के लिए। अब उनको समझ में आया कि चलो यार हंटिंग से पेट नहीं भरेगा, क्योंकि हंटिंग के लिए शिकार जो है हर बार मिलेगा नहीं ना, ठीक है। पहले लोग क्या करते, बड़े बड़े मैमथ हाथी, बड़े वाले दांत वाले हाथी होते थे ना, उसको मारते थे तो आठ दस दिन वो लोग का गुजारा हो जाता था, पूरे लोग मिलके उसको खाते थे, ठीक है। पकाने भी नहीं आता था, कच्चा खाते थे। सोचो उस जमाने में इंसान जो थे, हम जैसे लोग, कच्चा उस हाथी को मार के खाए थे। ऐसे कई सारे चीजें वो क्या करते थे, शिकार करते थे। आपने देखा होगा पुरानी बुक्स में, आपने ईवीएस में पढ़ा होगा, आपने प्रीवियस स्टैंडर्ड में पांचवी में पढ़ा होगा, ईवीएस में सिक्स्थ में पढ़ा होगा। तो ऐसे कई सारे चीज़ें वो करते थे। फिर धीरे धीरे उन्होंने हंटिंग सीखा, हंटिंग करने के बाद उन्होंने हथियार बनाना सीखा, वो सब हो गया। लेकिन उसके बाद उन्होंने ना खेती करना भी सीख लिया, एग्रीकल्चर करना सीख लिया कि अगर हमें एक ज़मीन का टुकड़ा मिल जाएगा और एक बीज को हम लोग उस आ, आ, जो ज़मीन होता है उसके अंदर अगर बो देंगे, सो कर देंगे, तो धीरे धीरे वो प्लांट बन जाता है और प्लांट में से वो फल निकलेगा, यानी कि क्रॉप्स निकलेगा, सेब निकलेगा, वेजिटेबल्स निकलेगा और उसको हम लोग खा सकते हैं। तो ये चीज़ उनको धीरे धीरे समझ में आने लगा, यानी जैसे जैसे पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ने लगे इंसान, ठीक है, उनको चीज़ें समझ में आने लगी। तो पहले क्या करते थे, समझ लो कि पहले लोग हंटिंग जब करते थे, तो आज यहाँ पे हूं मैं, आज हंटिंग कर लिया, मुझे एक शिकार मिल गया, फिर मैं चलता रहूंगा आगे, मैं रुकूंगा नहीं एक जगह पे, या फिर रात में अगर मैं थक गया तो हो सकता है कि मैं कहीं पे सो जाऊं पेड़ के नीचे जाके। फिर लोगों ने आग जलाना सीख लिया, ठीक है ना, आपको पता है फायर का आविष्कार हो गया, दो पत्थर को रगड़ा, चिंगारी निकला, आग निकला, तो आग का आविष्कार हो गया। तो आग से वो लोग क्या करते थे, जो भी जानवर को लोग शिकार करते थे उसको पका के खाने लगे, ये समझ में आ गया। आग से वो लोग अपने आप को गर्माहट दे सकते थे, आग से वो लोग अपना लाइट उजाला कर सकते थे कि रात में, लेकिन वो ना रुकते नहीं थे ज्यादा दिन, वो एक जगह पे ज्यादा दिन एक, एक दिन रुकेंगे, दो दिन रुकेंगे, फिर आगे बढ़ जाएंगे। तो इसीलिए ना हम जो पुराने जमाने के लोग थे ना, वो पूरा समझ लो पूरा वर्ल्ड ना घूम फिर चुके हैं, और इसीलिए शायद हमारा जो इंसानियत था, जो ह्यूमैनिटी था ना, वो चारों बगल फैल पाया। और आप बोलोगे कि सर आपके पास ये नॉलेज कहाँ से आया, तो मैं बताऊँ ये किसी किताब में नहीं लिखा, यानी हमारे जो सिलेबस जो हम पढ़ते हैं ना बचपन से लेके बारहवीं तक, ये हमारे सिलेबस में नहीं है maharashtra board के या फिर किसी में। तो ये जो आपको चीज़ें मिलेगी, ये आपको एक बहुत बेहतरीन सुंदर बुक मैंने पढ़ाई की है, सेपियन। ये एक बुक है सेपियन दोस्तों, जैसे ऑथर की बुक्स होती है ना अलग अलग टाइप की, तो एक सेपियन करके एक बुक है। अगर आपको रिकमेंड मतलब चाहते हो ना तो आ, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है ना, लिंक मिल जाएगा, उसमें जाके ना ये बुक अमेजॉन या फिर ऑनलाइन कहीं पे भी मिल जाएगा, बहुत सस्ती बुक है, मंगा के पढ़ो। पूरा इंसान कैसे जन्म हुए, इंसान कैसे अलग अलग कॉन्टिनेंट्स पे गए, माफ कीजिएगा ऑस्ट्रेलिया में गए, ऐसे कई सारी जगह पे गए, ठीक है ना, ऐसे कई सारी जगह पे इंसानियत कैसे फैली पूरे वर्ल्ड में, कंट्रीज कैसे बने, लोग कैसे डेवलप होने लगे, ये सभी चीज़ इस बुक में लिखा हुआ है। बहुत ही मजा आया ये बुक पढ़ने में मुझे तो, तो मैं आप लोग को भी रिकमेंड करूंगा, अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आपको बहुत नॉलेज मिलेगा, ठीक है। चलो तो हम वही बात कर रहे थे, तो धीरे धीरे क्या हो गया, लोग आगे बढ़ते थे, पहले रुकते नहीं थे एक जगह पे, लेकिन वो लोग एक टाइम के बाद थक गए कि यार अब हमसे नहीं हो पाई भाई, हमको चाहिए अब एक जगह जहां पे हम विश्राम कर सके, ऐसा वो लोग सोचने लगे। तो वो लोग क्या करने लगे, जब नोमैडिक ट्राइब्स थे, नोमैडिक पीपल क्या करते थे, एक एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते थे, चलते रहते थे, continuous driver the travellers, continue वो ट्रैवल करते रहते थे, ठीक है ना, खाने की तलाश में, जो भी चीज की तलाश में वो कंटिन्यूस ट्रैवल करते थे। लेकिन उसके बाद जो धीरे धीरे इंसान आए, उनको समझ में आ गया कि यार बस हो गया, आप चल चल के हमारी हालत खराब हो गई, अब हमें कहीं पे एक जगह लेके वहां पे रहना पड़ेगा। तो लोगों ने क्या करना शुरू किया, वहां पे एक जगह या फिर जो भी आपको अच्छा लगे, जैसे कुछ लोग जो नदी होती थी, रिवर होते थे, रिवर के किनारे, रिवर बैंक जिसको बोलते हैं हम लोग, तो रिवर बैंक यानी कि नदी के किनारे रुकने लगे। कुछ लोग जो थे वो आ, सी, समुंदर जो होता है उसके किनारे, सी बैंक के आसपास, कुछ लोग जंगल में, फॉरेस्ट के आसपास। तो ऐसे जहां पे भी उनको सूटेबल लग रहा था वहां पे वो रुक के अपनी बस्ती बसाने लगे, यानी कि छोटा मोटा झोपड़ी बना के वहां पे रहने लगे, ताकि उन लोग को क्या मिल जाए, शेल्टर मिल जाए। और फूड तो वो लोग शिकार करके लाना ही पड़ेगा, और क्लोथिंग वो लोग जो भी शिकार करते थे उसका ही कपड़ा बना के पहनते थे। धीरे धीरे आगे बढ़ते गए इंसान, और आज देखो टेक्नोलॉजी भी आ गए, हम इतना एडवांस हो गए हैं कि हम हर चीज़ कर सकते हैं, बिल्डिंग्स बना सकते हैं, कपड़े पहनने के लिए ब्रांडेड कपड़े बना सकते हैं।
करेक्ट करेक्ट है, और खाना जो मन चाहे वो हम खा सकते हैं। तो ये सब चीज़ हो गया, ठीक है। तो धीरे धीरे ह्यूमन सेटलमेंट्स बढ़ते गए, अलग अलग जगह पे अलग अलग प्लेसेस में हो गया। और किस वजह से डिपेंड करता है ह्यूमन सेटलमेंट्स? डिपेंड करता है ज्योग्राफिकल कंडीशन के ऊपर कि किस प्रकार का ज्योग्राफिकल कंडीशन है। मतलब क्या आप एक ऐसी जगह पे रहना पसंद करोगे जहां पे ना पानी है ना खाना है? रहोगे डेजर्ट में जाके, रेगिस्तान में जाके रहोगे क्या? नहीं। सीधा सीधा जवाब बोलोगे कि सर वहां पे कुछ नहीं है, ना छत है ना पानी है ना खाना है, तो वहां पे नहीं रहोगे। तो ज्योग्राफिकल फैक्टर यानी कि जहां पे पानी अवेलेबल है, वाटर अवेलेबल है, जहां पे इजीली आपको फूड अवेलेबल हो जाए, वहां पे जो लोग हैं वो ज्यादा रहना पसंद करते हैं। और इसी तरीके से वहां पे ह्यूमन सेटलमेंट्स होता गया, यानी इंसान की बस्ती, लोग वहां पे बसने लगे आके और वहां पे बड़ी से बड़ी आबादी होती गई। और धीरे धीरे आप देख सकते हो कि कितना वर्ल्ड में कितना पॉपुलेशन बढ़ता चला गया, ठीक है। साथ ही में पहले के ज़माने में जैसे मैंने बताया कि टोटली अलग माहौल था, लेकिन आज के डेट में जो माहौल है खासकर ह्यूमन सेटलमेंट्स को लेके वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट हो गया है। तो उस टाइम पे नॉर्मली या फिर आज भी आप देखोगे जो किसान होते हैं, जो फार्मर्स होते हैं, पहले भी लोग किसान ही थे ना, खेती करते थे, आज भी लोग खेती करते हैं, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं जो पढ़े लिख लेते हैं वो शहरों में आके जॉब कर लेते हैं, लेकिन जो खाते हैं वो तो किसान ही पैदा करता है। क्योंकि मेरे हिसाब से अगर देश में किसान नहीं रहेंगे तो हम लोग कितना भी पैसे कमा ले हम भूखे मर जाएंगे, सीधी सी बात है। क्योंकि किसान एक अन्नदाता होता है, या they are producing the food crops, चावल दाल गेहूं जो हम डेली खाते हैं ना, डेली वाली चीज यही है ना, ठीक है। तो ये नहीं रहेगा तो हम जिंदा नहीं रह पाएंगे, दो से तीन दिन तक ज्यादा, उससे ज्यादा नहीं रह पाएंगे। तो फार्मर्स जो होते हैं नॉर्मली अपने लाइक चीजों के लिए ज्यादातर क्या करते हैं वो लोग, जो फील्ड होते हैं, ठीक है ना, फील्ड जो होते हैं जो फर्टाइल यानी कि जो उपजाऊ जमीन होती है वहां पे वो लोग रहते हैं, वहां पे वो लोग अपना खेती बाड़ी करते हैं और उस चीज से क्या करते हैं, अपना गुजारा करते हैं, साथ ही में उसको बेचते भी है। और खासकर जो फार्मर्स होते हैं वो ऐसी जगह पे अपना फील्ड लेते हैं जहां पे हर चीज अवेलेबल हो, यानी पानी भी नजदीक हो। क्योंकि अगर आपका एक खेत है जो कि एकदम सूखे जगह पे आ जाता है और आसपास कहीं पानी का सोर्स नहीं है तो, तो खेत में आप कोई भी फसल उगाओगे वो सूख जाएगा, ड्रॉट आ जाएगा, यानी कि कुछ मतलब नहीं है। तो ऐसी जगह पे लेते हैं जहां पे पानी बहुत अच्छी से अवेलेबल है, ठीक है, और वो लोग अपना घर भी वहीं आसपास बना लेते हैं ताकि उसका जो देख रेख है वो कर पाए, निगरानी रख पाए और जो भी खेतों में काम करना है वो इजी तरीके से कर पाए। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो नदी और समुद्र के किनारे होते हैं, तो वो टोटली फिशिंग के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है ना। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे कि आप एक चीज समझते होंगे या फिर एक चीज जानते होंगे, तो फिशिंग एक बहुत ही पुराना एंशियंट ऑक्यूपेशन रहा है हमारे इंडियंस का, और खासकर मतलब जो समुद्र के तटीय के किनारे रहते हैं। तो नॉर्मली क्या हो गया, ह्यूमन सेटलमेंट्स वहां पे भी आ गए और उस चीज को नाम पड़ गया कोलीवाड़ा। ये आपने नाम सुना होगा, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे यहाँ पे जो कोलीवाड़ा से बिलोंग करते होंगे, यानी कि एक ऐसा जगह जहां पे फिशिंग वगैरह ज्यादा होती है, फिश को बेचा जाता है, तो वो जगह का नाम पड़ जाता है कोलीवाड़ा। तो नॉर्मली क्या होता है कि उस टाइप के लोग सिर्फ डिपेंडेंट होते हैं कि हम फिशिंग करके लाए समंदर से या फिर रिवर से और उसको हम बेचे ताकि हमारा गुजारा हो सके। तो कोलीवाड़ा काफी ज्यादा डेवलप हो गया, इंसान की बस्ती वहां पे ज्यादा डेवलप होने लगी, यानी ऐसे कई सारे चीजें जो है होने लगे। कुछ फॉरेस्ट में जो लोग रहते हैं, ठीक है ना। मतलब जंगल के अंदर तो नहीं रहते, लेकिन फॉरेस्ट की चीज़ों के ऊपर जो डिपेंडेंट होते हैं उनका भी घर आसपास ही होता है जंगल के। तो वो लोग क्या करते हैं, फॉरेस्ट ड्वेलर्स होते हैं, यानी कि फॉरेस्ट में से लकड़ियाँ लेने वाले, या फिर कोई फैक्ट्रीज अगर आप देखोगे तो फॉरेस्ट के आसपास होती है, खासकर पेपर इंडस्ट्रीज जो लकड़ी की जरूरत होती है तो वहाँ से उसका सप्लाई होता है। शुगर इंडस्ट्रीज आप देखोगे तो शुगर केन फील्ड वगैरह के आसपास होते हैं। तो इस प्रकार से चीज़ें वहाँ पर ज़्यादा होती है, ठीक है ना। और पुराने जमाने में सबसे ज़्यादा जो मेन ऑक्यूपेशन होता है या फिर आज के डेट में भी जो है वो है एग्रीकल्चर, यानी नॉर्मल खेती करना, और दूसरा जो है फिशिंग करना। तो ये दोनों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और लोग इसी से अपना घर का गुजारा भी करते हैं और ह्यूमन सेटलमेंट्स भी सबसे ज़्यादा इसी चीज़ के वजह से हुआ है। लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता गया वैसे वैसे लोग क्या होने लगे, रूरल एरिया से क्या आने लगे, अर्बन एरिया में आने लगे, क्योंकि लोग ने पढ़ाई करना शुरू कर दिया, टेक्नोलॉजी आ गया, मॉडर्नाइजेशन आ गया। तो लोग, जो लोग को लगता था कि यार खेती करके हमारा बहुत अच्छी तरीके से गुजारा नहीं हो सकता, तो वो अपने बच्चों को पढ़ाने लगे। बहुत अच्छे से जो पढ़ जाता था वो टेक्नोलॉजी सीख जाता था, और टेक्नोलॉजी सीखने के बाद या तो वो दूसरी कंट्री चले जाता था या तो वो रूरल एरिया से अर्बन एरिया में चले जाता था। जैसे कि आज के डेट में जितने भी लोग पुणे जैसे शहर, जो हमारे महाराष्ट्र में बड़े बड़े शहर जो हैं, पुणे हो गया, उसके अलावा अगर बात करें मुंबई हो गया, ये कुछ बड़े बड़े शहर है, नागपुर हो गया, ठीक है ना। तो ये सब शहर में जो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो गया है, क्यों हुआ है? बिकॉज रूरल एरिया के कई सारे ऐसे लोग जो है जैसे पुणे और मुंबई और नागपुर के शहरों में आने लगे just for job purpose and education purpose, क्योंकि रूरल एरिया में उस प्रकार से जॉब नहीं मिल पाता, एडुकेशन बहुत अच्छे से नहीं मिल पाता, तो लोग आने लगे यहाँ पे। तो यहाँ पे इंसानों की बस्ती यानी human settlement जो है यहाँ पे भी बहुत ज्यादा हो गया, क्योंकि नॉर्मली पहले जो था वो ज्यादातर सब रूरल एरिया ही होता था, मतलब दुनिया में कोई शहर पहले से नहीं था, सबसे पहले गांव ही हुआ करता था, लोग के छोटे छोटे कस्बे होते थे, ठीक है ना। तो कस्बे में लोग रहते थे, छोटी छोटी बस्ती हुआ करती थी, मिलके लोग रहते थे गांव वगैरह में। लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी आया, मॉडर्नाइजेशन आया, इंडस्ट्रीज आए, तो इंडस्ट्रीज ऐसे ऐसे जगह खुलने लगे जहां से अपना लोग अपने गांव को छोड़ के इंडस्ट्रीज में काम करने के लिए जाने लगे ताकि वो पैसे कमा सके। और धीरे धीरे चीजें बदल गई। फिर धीरे धीरे लोग जो गाँव में रहना पसंद करते थे, human settlement जो था वो ज्यादातर रूरल एरिया में था, गाँव के एरिया में था। आज वो देखोगे तो अर्बन एरिया में, आज आप देखोगे तो मुंबई में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है। क्योंकि क्यों पॉपुलेशन इतना ज्यादा है? आप लोकल ट्रेन में देख लो, एक एक लोकल ट्रेन दस दस हजार लोग को लेके जाती है, करेक्ट है। इवन मैं ट्रैवल करता हूँ कभी कभी यार सेकंड क्लास में, तो इतना ज्यादा गर्दी हो जाता है कि सिर्फ खड़े के ऐसे लटक के जाना पड़ता है। आपने देखा ही होगा पिक्चरों में या फिर खुद भी अगर ट्रैवल करते होंगे तो, ठीक है ना। तो हमें ऐसा लटक के मुंबई लोकल में जाना पड़ता है, क्यों? क्योंकि there are so many people around here जो यहाँ पे डेली डेली काम करने आ रहे हैं, डेली डेली अपना घर का गुजारा करने आ रहे हैं। एंड वो जरूरी भी है क्योंकि हर एक लोग अपने लिए जी रहे, अपने परिवार को जीने के लिए यहाँ पे कमा रहे हैं, और ये बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो इससे एक चीज़ हमें क्या सीखने मिला यहाँ पे कि वेन एवर ह्यूमन बींग्स का एक नेचर होता है, वेन एवर जहां पे भी उसको फूड क्लोथिंग शेल्टर जो उसकी बेसिक नीड है वो मिलती है, वहां पे वो रहना पसंद करता है। और इसीलिए लोग अलग अलग जगह से लोग आने लगे बड़े बड़े शहरों में। सिर्फ मैं महाराष्ट्र की बात नहीं करूंगा, अलग अलग पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में अलग अलग जगह पे आने लगे, यानी कि रूरल एरिया से जो पॉपुलेशन था वो अर्बन एरिया में शिफ्ट हो गया। लेकिन कुछ ऐसे अर्बन एरिया भी है, जैसे मुंबई पुणे जो मैंने बात किया, कुछ ऐसे अर्बन एरिया है जिसको मेट्रोपॉलिटन सिटीज बोलते हैं, मेट्रो सिटीज, मेट्रोपॉलिटन सिटीज। इसका मतलब क्या होता है मेट्रोपॉलिटन सिटीज का मतलब? अर्बन से भी अर्बन, मतलब बहुत ज्यादा एडवांस सिटीज, जैसे मुंबई, पुणे, ठीक है ना, ये सब कुछ एडवांस सिटी है। यहाँ पे हाईटेक सिटीज है, यहाँ पे दिनों रात गाड़ियां चलती है दिनों रात, जॉब्स चलते हैं, आप देखे होंगे रात रात में, इवन गर्ल्स, ठीक है ना, girls they are doing night shift jobs, ठीक है ना। मैं बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स को जानता हूँ जो नाइट शिफ्ट करते हैं एंड बहुत ही ईजिली होता है, ऐसा कुछ घबराने की बात नहीं होती। वही आप गाँव साइड रात को आठ नौ बजे के बाद देखोगे तो पूरा सन्नाटा हो जाता है। तो ये एक फर्क होता है नॉर्मल रूरल एरिया में और अर्बन में, बिकॉज वहाँ पे एक डेवलपमेंट इतना अच्छे तरीके से हो गया, ह्यूमन सेटलमेंट्स इतना अच्छा है कि वहाँ पे लोग घबराना नहीं पसंद करते हैं और नॉर्मली अपना अपना फोकस करते हैं। लेकिन देखो क्राइम जहाँ पे कुछ लोग की मेंटालिटी खराब होती है तो वो क्राइम करते ही हैं, ठीक है ना। बहुत सारे क्राइम्स होते हैं आई नो, लेकिन जो अभी क्रिमिनल है उनके लिए हम कुछ नहीं बोल सकते यार, उनका काम ही है, तो उनके लिए हमारी देश की जो आ, कानून है वही उनके लिए काफ़ी है उनको सजा सुनाने के लिए। लेकिन जो लोग अच्छे हैं, जो लोग को अपने परिवार को जीने के लिए यार मेहनत कर रहे हैं, वो लोग रात रात भर जाके काम कर रहे हैं, उनके लिए मेरा सैल्यूट है और हम भी उनके लिए बहुत अच्छा सोचते हैं। और उम्मीद करता हूँ कि आप में से कई सारे ऐसे व्यक्ति होंगे जिनके पेरेंट्स भी ऐसे ही काम करते होंगे दिनों रात एक करके, ठीक है। तो ऐसे मेट्रोपॉलिटन सिटीज जो होते हैं इसमें और ज़्यादा अर्बनाइजेशन होने लगा और भी बहुत सारे लोग अलग अलग जगह से आके काम करने लगे, सो दैट human settlements यहाँ पे बढ़ गया, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें धीरे धीरे होने लगी एंड बहुत सारे अलग अलग सेक्टर्स में आप देखोगे रिलीजियस हो गया, टेम्पल्स वगैरह ओपन होने लगे, तो उसके हिसाब से लोग सेटलमेंट्स अपना बनाने लगे, ठीक है। जहाँ पे जो लोग, जहाँ पे उनकी कम्युनिटी होती है, जो रिलीजियंस उनके जो होते हैं वो वहाँ पे रहना पसंद करते हैं, ठीक है। कुछ जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे जहाँ पे एडुकेशन मेरे नज़दीक है, जैसे क्या करते हैं बहुत सारे लोग कि मेरे गांव से जो मेरा कॉलेज है बहुत दूर है, समझ लो एग्जाम्पल के तौर पे, तो मुझे अभी मेरे को डेली पचास किलोमीटर जाना पड़े, इससे अच्छा मैं कहीं पे आसपास एक घर बना के ले लूँ या फिर एक भाड़े पे रूम ले लूँ, वहाँ पे मैं रहूँ, सो दैट मैं कॉलेज अपने जल्दी जा सकूँ। तो ऐसे कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो ऐसा काम करते हैं। बहुत सारे लोग हॉस्टल्स में रहते हैं जाके, ये आपको पता होगा, ताकि वो कॉलेज जल्दी से जल्दी जा पाए। बहुत सारे लोग पुणे, मुंबई वैसे बड़े बड़े शहरों में गांव-गांव से, दूर दूर से, सोलापुर, कोल्हापुर, ठीक है ना, नांदुरबार, ठीक है ना, पंढरपुर, ऐसे ऐसे जगह से अच्छी अच्छी सिटीज़ में पढ़ने आते हैं, सो दैट उनका टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड दिमाग हो जाए और वो बहुत अच्छी पोस्ट पे एक दिन काम कर पाए, बहुत ही मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर पाए। तो इस वजह से धीरे धीरे हमारा जो पॉपुलेशन था वो शिफ्ट होने लगा और यही सब चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, ह्यूमन सेटलमेंट्स। ह्यूमन सेटलमेंट्स धीरे धीरे रूरल एरिया से जो है अर्बन एरिया में जो है वो धीरे धीरे शिफ्ट होने लगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ दोस्तों आज का जो वीडियो है मैं समाप्त करूंगा, क्योंकि हमने जो बेसिक इंट्रोडक्शन देना था, जो इस चैप्टर के बारे में बहुत सारी चीज़ें हमने बात कर ली, लेकिन और भी कई सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा, लेकिन उसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे हमारे लेक्चर नंबर टू में। तो आप लोग बस थोड़ा सा वेट कर लेना। आप जानते हो कि हम लोग कंटिन्यूस आपके लिए वीडियोस बनाते हैं, तो ये वीडियो भी कंटिन्यूस आ जाएगा। लेक्चर नंबर टू आगे की बातें उसमें करेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है, तो प्लीज इस वीडियो को दोस्तों लाइक कर देना, शेयर जरूर से कर देना अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव जितने भी फ्रेंड्स हैं उनको बताओ कितना बेहतरीन चैप्टर था। Please share to the maximum people. First time हमारे चैनल पे आए हो, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.